हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से Physics Gyaan Mukesh Nayak YouTube channel पे। बच्चों, आपको पता है कि अगर आप लोगों को अच्छा कॉलेज चाहिए तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है रैंक, और उसके बाद में आपके लिए क्या उस कॉलेज में वैकेंसी है या आपके लिए कितने सीट्स है, मेल के लिए कितने, फीमेल के लिए कितने, एससी, एसटी, ओबीसी, हर कैटेगरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और यही मैट्रिक्स सीट बच्चों आपके लिए काम आने वाली है। अगर आप कॉलेज की लिस्ट बना रहे हो, ऑप्शन फॉर्म भर रहे हो, तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आज आपके लिए रिलीज हो चुकी है। जैसे कि अभी ये government college of engineering Amravati की है, हर कॉलेज की आपको पीजीएमएन ऐप पे भी मिल जाएगी अगर आप चाहते हो तो, तो आप भी सीईटी सेल से डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे कि बच्चों देखो, गवर्नमेंट ऑटोनॉमस कॉलेज है, ये कैप राउंड की 60 सीट है, इसका पूरा की पूरा डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। देखो इस कॉलेज का चॉइस कोड, कैटेगरी, अब जनरल लेडीज रही तो कैसे होगा, ओपन के लिए जनरल के लिए 15, लेडीज के लिए 7, लेकिन ध्यान रखना 7 तो है, लेकिन वो जनरल में भी लेडीज जा सकती है, ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी एससी के लिए देखो, जनरल के लिए 6, लेडीज के लिए 2, लेकिन ये 6 में लेडीज भी आ सकती है, ये तो स्पेशल रिजर्वेशन है बच्चों। एसटी के लिए जनरल के लिए 3, लेडीज के लिए 1, समझे। वीजेडीटी के लिए जनरल के लिए 1, जनरल मतलब उसमें लेडीज मतलब मेल फीमेल दोनों भी आएंगे, ध्यान रखना। ये स्पेशल लेडीज के लिए भी हर कैटेगरी के लिए दिया गया है। एससी बीसी देखो इस कॉलेज में जनरल के लिए 4 और लेडीज के लिए 2। मतलब मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं बच्चों कि ये जो seat matrix है इससे ही आप आपके जो कॉलेज की लिस्ट बनाई है तो एक बार चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई मैं जिस कॉलेज का नाम डाल रहा हूं क्या वो मेरे कैटेगरी के लिए सूट करेगा कि नहीं करेगा। ये पूछना भी जरूरी है भाई खुद को सवाल कि भाई मैंने तो डाला है एससी बीसी के लिए वहां पे जगह है 2, तो भाई उस कॉलेज को ज्यादा रेफरेंस दूं क्या नहीं दूं, आपको सोचना पड़ेगा। तो ध्यान रखना कि आपके कैटेगरी के लिए उस कॉलेज में उस ब्रांच में कितने सीट अवेलेबल है। तो ये हर ब्रांच के लिए भी मिलता है बच्चों, हर यहाँ पे चॉइस कोड, हर कोई चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन की गई है। आपको टी एफ डब्ल्यू एस के लिए कितनी फीस है, सॉरी कितनी सीट्स है, ये भी पता लगेगा आपको, है ना। ई डब्ल्यू एस के लिए 6 सीट है, टी एफ डब्ल्यू एस है ना के लिए कितनी है, ट्यूशन फीस वेयर स्कीम इसमें 100 परसेंटेज आपकी फीस माफ होती है, इसमें 50 होती है। तो हर किसी चीज़ की पढ़ाई करनी चाहिए बच्चों। इसके पेजेस है 2055, तो यहाँ पे पूरा तो एक्सप्लेन करना जरूरी नहीं है, बट आप लोगों को शायद मेरे इस वीडियो से एक पिक्चर क्लियर हो चुका होगा। रैंक तो इंपॉर्टेंट है, But seat matrix most important है। क्यों है बच्चों? तो आपको सबको पता लगा होगा कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है कि भाई ये अगर आपको पता ना हो और उस कॉलेज का नाम डाल रहे भाई, उसमें आपके लिए, आपके कैटेगरी के लिए सीट कितनी अवेलेबल है, क्या मैं ट्राई करूं ना करूं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो बच्चों उम्मीद है कि इस वीडियो को अच्छी तरह से समझ के खुद की लिस्ट अच्छी तरह से फॉर्म भरोगे आप, यही उम्मीद है। तो मिलते हैं बच्चों, इस चैनल को जरूर फॉलो करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों तक ये वीडियो जरूर जरूर करना। बाय, जय हिंद, जय भारत।